नमस्कार, मैं Dr. Rajesh Kumar Verma बोल रहा हूँ। मैं Manipal Hospital Ghaziabad में senior consultant orthopaedics and joint replacement के बतौर काम करता हूँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे दो बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम्स की जो pregnancy के दौरान महिलाएँ फेस करती हैं। pregnancy के दौरान कुछ महिलाओं में ये देखा गया है कि उनकी कलाई के आसपास दर्द उन्हें महसूस होता है, जो कि पहली pregnancy में ज़्यादा देखा गया है। दो तरीके के दर्द उनको एक्सपीरियंस होते हैं pregnancy के टाइम पे। एक अंगूठे के इस साइड पे बेस ऑफ थंब की तरफ और एक रिस्ट में फ्रंट की तरफ, जिससे हाथ में सुनपन भी आता है और चीज़ों को पकड़ने में तकलीफ़ भी होती है। ये दो प्रॉब्लम्स बहुत ही कॉमनली देखी गई हैं प्रेग्नेंट फीमेल्स में, स्पेशली फर्स्ट pregnancy के दौरान। आज की तारीख में हर pregnancy प्रेशियस pregnancy होती है। pregnancy प्रोजेस्टेरॉन नामक हार्मोन द्वारा संचालित होती है, कंट्रोल होती है, मेंटेन होती है और आज की डेट में प्रोजेस्टेरॉन यूजुअली आमतौर पर सभी महिलाओं को pregnancy के दौरान शुरू के फेज़ में ऊपर से प्रोजेस्टेरॉन दिया जाता है। प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन की टेंडेंसी होती है वाटर रिटेंशन। पहली समस्या जिसके बारे में मैं बात करूंगा उसको हम कहते हैं डी क्वेरवेन्स टीनोसाइनोवाइटिस, यानी कि जो हमारा अंगूठा है इसके बेस की तरफ जो हमारे तीन टेंडन्स हैं, जो कि जिसे हम आम तौर पर रस्सियाँ कहते हैं, वो जिन झिल्लियों के अंदर चलते हैं उसके अंदर पानी कलेक्ट हो जाता है और उसका वॉल्यूम बढ़ जाता है। जिस टनल के थ्रू वो तीनों टेंडन अंदर बाहर जाते हैं उस टनल के अंदर रास्ता लिमिटेड है और ये सूजा हुआ टेंडन जब उससे अंदर बाहर चलता है तो उसमें इन्फ्लेमेशन होता है, टेंडन की साइनोवियल शीथ के अंदर इन्फ्लेमेशन होता है, उसको इंजरी होती है और पेन होने लगता है। पेन यूजुअली माइल्ड से शुरू होकर सीवियर तक के ग्रेड में पहुंच जाता है, काम करना बहुत मुश्किल हो जाता है। दूसरी चीज़ जिसको हम जो पेन होता है वो फ्रंट ऑफ रिस्ट में महसूस होता है, जिससे हाथ भारी होने लगता है, कभी-कभी सुन्न होने लगता है और कभी-कभी ग्रिप भी वीक हो जाती है। ऐसा लगता है कि कोई सामान अगर हम पकड़ेंगे तो वो हाथ से छूट जाएगा।
वो इस कारण होता है क्योंकि रिस्ट में बीच में हमारी एक नर्व, नस, मीडियन नर्व, वो पास हो रही होती है। उसकी भी एक टनल होती है। उस टनल की छत को हम फ्लेक्सर रेटिनाकुलम कहते हैं और उस टनल को कहते हैं कार्पल टनल। कार्पल टनल के अंदर प्रोजेस्टेरॉन की वजह से फ्लूइड रिटेंशन होने के कारण रिस्ट की मीडियन नर्व पे प्रेशर आने लगता है, जिसके कारण हमारे को न्यूरोपैथी के सिम्टम्स आने लगते हैं। ये दोनों बीमारियाँ या लिमिटेड कंडीशंस pregnancy के बाद, डिलीवरी के बाद यूजुअली तीन से छः महीने के अंदर जब प्रोजेस्ट्रॉन लेवल वापस नॉर्मल आ जाता है तो अपने आप सबसाइड कर जाती हैं, अपने आप ठीक हो जाती हैं। कुछ महिलाओं में very rarely carpal tunnel syndrome को खोलने की आवश्यकता पड़ती है, but very limited. They are usually self sustained और अपने आप ठीक होने वाली चीज़ें हैं। सवाल ये उठता है कि pregnancy के दौरान हम क्या करें। अगर हम सिर्फ ठंडे से सिकाई करेंगे तो उससे इन्फ्लेमेशन कम हो जाएगा, पर वो जो वाटर लेवल है, जो सूजन है, वो कम नहीं होगी। और अगर हम सिर्फ गर्म से सिकाई करेंगे, पानी में नमक डाल के सिकाई करेंगे, तो उससे इन्फ्लेमेशन बढ़ेगा। इन्फ्लेमेशन ऑलरेडी है वहाँ पर, इन्फ्लेमेशन मीन्स इन्फ्लेमेबल, आग लगी हुई है, तो गर्म लगाने से इन्फ्लेमेशन बढ़ेगा। तो best part is to go for contrast bath. Contrast bath का मतलब है कि आप हल्के गर्म पानी में नमक डालकर हाथ को डुबो के रखें, उसकी मूवमेंट करें और उसके बाद चार से पाँच मिनट के बाद आप उसकी आइस पैक से सिकाई करें। इस प्रक्रिया को आप तीन से चार बार सुबह और शाम रिपीट कर सकते हैं। हल्के हाथ से नीचे से ऊपर की तरफ आप मसाज भी कर सकते हैं और रेंज ऑफ मोशन आपको कंप्लीट रखनी है। ये ख्याल ज़रूर रखना है कि pregnancy के टाइम में आपकी प्रोटीन रिक्वायरमेंट काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। डेली रिक्वायरमेंट प्रोटीन की एक सेडेंट्री मेल में, एक लेज़ी आदमी के अंदर 0.8 ग्राम्स पर केजी बॉडी वेट होती है, पर यह मात्रा pregnancy में काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। 17 से 20 ग्राम ज़्यादा प्रोटीन लेना पड़ता है। प्रोटीन की कमी भी एक कारण होती है कार्पल टनल सिंड्रोम और डी क्वेरवेन टीनोसाइनोवाइटिस की पैथोलॉजी स्टैब्लिश करने में।
देखने में, महसूस करने में ये तकलीफ़ बहुत ज़्यादा होती है, पर विश्वास रखिए कि pregnancy के बाद, डिलीवरी के बाद यूजुअली तीन से छः महीने में ये अपने आप ठीक हो जाती है, बहुत ज़्यादा परेशान होने की चीज़ नहीं होती। अगर मान लीजिए कि आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, डिलीवरी के छः महीने के बाद भी नहीं ये मैटर सॉर्ट आउट हो रहा है, तो इसकी सर्जरी बहुत ही माइनर लेवल की होती है, जिसमें हम इनकी टनल्स को ओपन कर देते हैं और immediately within a period of three to five days the patient is relieved of his pain, of her pain, pain ख़त्म हो जाता है। तो दोस्तों, ये टॉपिक आज का था तो बड़ा लिमिटेड, छोटा टॉपिक था, पर मैंने इसको एकदम टारगेट करके बताया है कि ये दो तरीके के पेन, डी क्वेरवेन्स टीनोसाइनोवाइटिस इधर और कार्पल टनल सिंड्रोम सामने, pregnancy में यूजुअली आजकल देखे जाते हैं, फर्स्ट pregnancy में ज़्यादा देखे जाते हैं, पर इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको पैसिव स्ट्रेचिंग करते रहना है और कॉन्ट्रास्ट बाथ लेते रहना है और अपने खाने में प्रोटीन की मात्रा एकदम संतुलित रखनी है, अपने डाइटिशियन से टच में रहना है। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ अगले एपिसोड में। धन्यवाद। Doctor Rajesh Kumar Verma, senior consultant orthopaedics, Manipal hospital, Ghaziabad. Thank you.